Good morning students, SV ACADEMY RAWLA की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। Class twelfth, subject English, lesson ten, Going Places, कल्पना की उड़ान। पिछले वीडियो में अपने इस लेसन को पढ़ रहे थे, आज उसी से आगे से कंटिन्यू करेंगे। आपकी बुक के पेज नंबर 69 के स्टार्ट से अपने इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब तक अपने देखा था कि जैनसी, सोफी और उसका भाई जोफ, उनके बीच की बातचीतें सुनी थी। शुरू में जैनसी और सोफी जो विद्यालय से लौट रहे हैं, उस दौरान सोफी <clears throat> अपनी उन कल्पनाओं के बारे में बताती है। कभी वो मैनेजर बनने के बारे में सोचती है, कभी वो एक बुटीक खोलने के बारे में सोचती है और उसके बाद में वो अपने भाई के पास जाती है जो कि बहुत ही कम बोलता है, उससे हर चीज़ बुलवानी पड़ती है, जो एक जिसको तीन साल विद्यालय को छोड़े हुए हो गए हैं और वो एक वर्कशॉप के अंदर कार्य करता है। उसे अपने कार्य करने के लिए सिटी में दूसरे छोर पर जाना होता है। तो सोफी भी सोचती है कि वह भी उसके साथ बाइक पर बैठकर जाने की और उन अच्छी ड्रेसों के बारे में और लोगों के द्वारा उनका अभिवादन करने के बारे में वो कल्पनाएँ करती है। आज उसी से आगे अपने पढ़ने जा रही हैं। तो let's start. He sat frowning at the oily component he cradled in his hands as though it were a small dumb animal and he was willing it to speak. वह, ये वह किसके लिए है? जोफ के लिए। वह अपने हाथ में तेलीय पुर्जे, यानी कि बाइक के जो तेल से सने हुए पुर्जे थे, को पकड़कर उसकी तरफ चिंता से देख रहा था। एज दो मानो कि यह कोई छोटा सा गूँगा जानवर हो, डम मतलब गूँगा जानवर हो, और वह उसे बुलवाना चाहता हो। I met Danny Casey, Sophie said. Sophie ने कहा कि मैं डैनी कैसे से मिली। He looked around abruptly where, यानी कि उसने, किसने, जोफ ने अचानक चारों ओर देखा और उसने कहा कहाँ। In the arcade funnily enough, यानी कि वो कहता है कि कौन, सोफी कहती है कि गलियारे में। मज़ेदार बात यह है कि गलियारे में।
It's never true. तो उसके बाद में वो कहता है कि यह कभी भी सच नहीं हो सकता। I did to. और उसके बाद में सोफी कहती है मुझे भी ऐसा ही महसूस हुआ था। You told dad. उसके बाद में वो कहता है कि क्या तुमने उसे डैडी को बताया? She look she shook her head chastened at his unawareness that he was always the first to share her secrets. उसने अपना सिर हिलाया और उसकी अज्ञानता पर दुख जताया कि वह सदैव उसके रहस्य का प्रथम भागीदार होता है। यानी कि सोफी ने अपना सिर हिलाया और उसकी जो अज्ञानता थी, यानी कि वो जियोफ ये तक नहीं जानता था कि हमेशा से अगर कोई रहस्य सोफी के पास होता था तो सबसे पहले वह उसे बताती थी। तो इस अज्ञानता पर उसे थोड़ा सा दुख प्रकट किया। I don't believe it. उसके बाद में वो कहता है कि मैं इस पर विश्वास नहीं करता। There was there I was looking at the clothes in Ross's window when someone came and stood beside me and I looked around and who should it be but Danny Casey. उसके बाद में सोफी बोलती है और वो कहती है कि मैं तो रोसे की खिड़की में कपड़ों को देख रही थी, तभी कोई आया और मेरे पास खड़ा हो गया, मेरे बगल में ही खड़ा हो गया और मैंने घूम कर देखा तो यह कोई और नहीं बल्कि डैनी कैसे था। All right, what does he look like. उसके बाद में वो कहता है चलो ठीक है, मान लेते हैं कि ऐसा ही हुआ, तो वह कैसा लग रहा था, कैसा दिखता था। ओह come on, you know what he looks like. उसके बाद में सोफी कहती है कि अरे छोड़ो, तुम्हें पता है कि वह कैसा लगता है। क्लोज टू I mean. उसके बाद में वो कहता है मेरा मतलब है कि वो निकट से कैसा दिखता था, मतलब वो करीब से कैसा दिखता था। Well he has green eyes. उसके बाद में वो बताना शुरू करती है और वह कहती है अच्छा उसकी आंखें हरी है, जेंटल आइज, बिल्कुल सौम्य आंखें। And he has not so tall as you would think. She wondered if she should say about his teeth but decided against it. और उसके बाद वह कहती है वह इतना लंबा नहीं है जितना तुम सोचते हो। और वह जानने को उत्सुक थी कि क्या उसे उसके दांतों के बारे में कुछ कहना चाहिए, परंतु उसने ऐसा न करने का निश्चय किया। किसने? सोफी ने। यानी कि वो उसकी लुक के बारे में बताना शुरू करती है तो वो कहती है उसकी हरी आंखें हैं, बिल्कुल सौम्य हरी आंखें, और वह उतना लंबा नहीं दिखता है जितना तुम सोचते हो। और उसके बाद में वो ये भी जानना चाहते थे कि उसे ऐसा उसके दांतों के बारे में बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए, और बाद में उसने उसके मतलब ऐसा न करने का निश्चय किया। Their father had washed when he came in and his face and arms were shiny and pink and he smelled of soap.
उसके पिता जब अंदर आए तो वे स्नान कर चुके थे, यानी कि उसके पिता है वो स्नान करने के बाद अंदर आए थे और उनका चेहरा और बाहें चमकीली और गुलाबी थी और उनमें से साबुन की गंध आ रही थी, यानी कि वो अभी स्नान करके आए थे तो उस साबुन की गंध अभी भी उनसे आ रही थी। He switched on the television, tossed one of little Derek's shoes from his chair onto the sofa and sat down with grunt. उन्होंने टेलीविज़न चालू किया, छोटे डेरेक का एक जूता अपनी कुर्सी से सोफे पर फेंकते हुए गुर्राते हुए बैठ गए। यानी कि स्नान करके आए थे और अपनी चेयर पर बैठ रहे थे तो वहाँ पे डेरेक का एक जूता था तो उन्होंने उसे उठाकर पहले सोफे पे डाला और उसके बाद में गुर्राते हुए वहाँ पर बैठ गए। Sophie met Danny Casey Geoff said. तो जैसे वो बैठे तो जियोफ ने कहा कि सोफी है वो डैनी कैसे से मिली थी। Sophie wriggled where he was sitting at the table. उसके यानी कि सोफी है वो मेज पर बैठी हुई छटपटाई, यानी कि जहाँ पे भी वो बैठी हुई थी वहाँ से छटपटाई। Her father turned his head on his thick neck to look at her. उसके पिता ने अपनी मोटी गर्दन पर से सिर को उसकी ओर देखने के लिए घुमाया। His expression was one of disdain. उनका भाव तिरस्कार का भाव था। डिस्डेन का मतलब तिरस्कार, यानी कि उनका देखने का जो तरीका था वो किसी की तरफ एक तिरस्कारपूर्ण था। It's true Geoff said. Geoff ने कहा यह सच है। I once knew a man who had known Tom Finney, his father said reverently to the television. उसके पिता ने आदरपूर्वक टेलीविज़न की तरफ नजरें हटाए बिना ही कहा, मैं एक बार एक ऐसे आदमी को जानता था जो टॉम फिने को जानता था। यानी कि उसके पिता भी कहते हैं कि टेलीविज़न की तरफ देख रहे थे, उसे नज़रें नहीं हटाई और उन्होंने उसकी बात का उत्तर कहा कि मैंने भी एक बार एक ऐसे आदमी को जाना जो कि टॉम फिने को जानता था। But that was a long time ago. परंतु ये बहुत लंबे समय की बात है, बहुत पहले की बात है। You told us, Geoff said. Geoff ने कहा, आपने हमको बताया था कैसे might be that good some day. और उसके बाद में कहता है कि किसी दिन कैसे भी उतना ही अच्छा हो सकता है। Better than that even, he is the best. और उसके बाद में कहता है उससे भी अच्छा, बेहतर हो सकता है, वह सबसे अच्छा है।
If he keeps his head on his shoulders, कहने का मतलब if he keeps his head on his shoulder कि वह अपने दिमाग का सही प्रयोग करे, यानी कि उसके ऊपर किसी तरह का घमंड ना छा जाए। If they look after him properly, यदि वे उसकी ठीक ठाक देखभाल करे। A lot of distractions for a youngster in the game these days, और वो कहते हैं कि आजकल खेल में युवाओं के लिए बहुत सारी ध्यान भंग करने वाली चीज़ें होती है। He will be all right, और वह ठीक ही रहेगा। He is with the best team in the country, वह इस समय देश की सर्वश्रेष्ठ टीम में है। He is very young yet, फिर भी वह बहुत छोटा है। He is older than I am, वह मुझसे बड़ा है। Too young really for the first team, और उसके बाद में कहते हैं कि पहले नंबर की टीम के हिसाब से वह बहुत छोटा है। You can't argue with that sort of ability, आप इस तरह इस तरह की योग्यता पर बहस नहीं कर सकते हो। He is going to buy a shop, Sophie said from the table. जब यानी कि जॉफ और उसके पिता के बीच में ये सब बातें चल रही थी, उसी दौरान सोफी जो कि अपने टेबल पर बैठी हुई थी, उसने टेबल से ही कहा कि वह एक दुकान खरीदने वाला है, वह एक दुकान खरीदने वाला है। Her father grimaced, where would you hear that. उसके पिता ने मुँह बनाया, ग्रिम्स्ड का मतलब हाव भाव चेंज करना, मुँह बनाया। Where would you hear it, तुमने ये कहाँ से सुना। He told me so, उसके बाद में सोफी कहती है कि उसने ही मुझे ऐसा बताया। He muttered something inaudible and dragged himself round in his chair. वे मन ही मंदर मन ही मन के अंदर कुछ इस तरह से बड़बड़ाए जो कि अश्राव्य हो, और अपनी स्वयं को अपनी कुर्सी के अंदर समेट लिया, यानी कि अपने आप को कुर्सी के अंदर समेटते हुए उन्होंने मन ही मन कुछ बड़बड़ाया जो कि स्वयं के अलावा दूसरा नहीं सुन सके। This another of your wild stories, और उन्होंने कहा यह तुम्हारी कपोल कल्पित कल्पनाओं की कहानियाँ हैं ना, उनमें से एक और है, यानी कि किसी का, सोफी से कहा। She met him in the arcade, Geoff said and told him how it had been. उसके बाद में जियोफ बोलता है और वह कहता है वह उससे गलियारे में मिली थी, उन्हें बताया कि यह सब किस तरह से हुआ था, यानी कि अपने पिता को बताता है कि किस तरह से सोफी ने उसे बताया था कि वह उसे गलियारे में मिली थी। One of these days you are going to talk yourself into a load of trouble, her father said aggressively.
किसी दिन तुम इन बातों से अपने आप को बहुत परेशानी में डाल लोगी, उसके पिता ने गुस्सा से ऐसा कहा। यानी कि उसके पिता ने गुस्से से कहा कि ये इस क्लोप कल्प कपोल कल्पित जो आपकी कहानियाँ हैं, इसे आप किसी न किसी दिन एक भारी समस्या का सामना करना पड़ेगा। Geoff knows it's true, don't you Geoff? और उन्होंने कहा कि जॉफ जानता है कि यह सच है, क्या तुम नहीं जानते जॉफ? उसके पिता ने ऐसा कहा। He won't believe you though he would like to. वह तुम्हारा विश्वास नहीं करता यद्यपि वह विश्वास करना भी चाहे तो। यानी कि यदि वह विश्वास भी करना चाहे तो भी वह तुम्हारा विश्वास नहीं करता। The table lamp cast an amber glow across her brother's bedroom wall and across the large poster of United's first team squad and the row of colored photographs beneath, three of them of the young Irish prodigy Casey. Table lamp उसके भाई के बेडरूम की दीवार पर और अमेरिका की नंबर एक टीम के दल के पोस्टर और उसके नीचे रंगीन फोटोग्राफ की पंक्ति, जिसमें तीन फोटो आयरलैंड के तीन फोटो आयरलैंड के विलक्षण प्रतिभा संपन्न नवयुवक कैसे के थे, पर बिली पर पीली बुरी चमक डाल रही थी। यानी कि टेबल की लैंप है वो कहाँ पर चमक डाल रही थी, ये बताया गया है कि टेबल का लैंप है वो जल रहा था और उसके भाई के बेडरूम, जियोफ के बेडरूम के अंदर जो एक पोस्टर लगा हुआ था जो कि अमेरिका की नंबर एक टीम के दल का था, उसके नीचे रंगीन फोटोग्राफ की पंक्ति थी जिसमें तीन आयरलैंड के प्रतिभा संपन्न खिलाड़ी थे और उनमें से ही एक कैसे था। उसके बाद में है promise you will tell no one, Sophie said. Sophie ने कहा वादा करो कि तुम किसी को नहीं बताओगे। किसे कहा? जॉब से कहा। Nothing to tell is there, बताने को कुछ है ही नहीं। किसने कहा? यानी कि जॉब कहता है कि बताने को कुछ है ही नहीं। Promise Geoff, dad murder me. और उसके बाद में कहा वादा करो जॉफ, नहीं तो डैडी मुझे मार डालेंगे। Only if he thought it was true, सिर्फ तभी जब ये सोचेंगे यह सही था। यानी कि जॉब कहता है कि ये तो वो तब मार डालेंगे ना जब उनको लगेगा कि ये सच्ची बात है। प्लीज़ जॉफ, वो कहती है कृपया जॉफ ऐसा मत करना। Christ Sophie, you are still at school, Casey must have string of girls. और उसके बाद में वो कहता है कि हे प्रभु, क्रिस्ट का मतलब ईश्वर को याद करते हुए कहता है, हे ईश्वर, Sophie you are still at school. उसने कहा कि तुम अभी स्कूल में पढ़ती हो और Casey must have strings of girls. और वो कहता है कि कैसे के पीछे तो लड़कियों की संख्या बहुत अधिक होगी, अभी तुम उसके कहाँ स्वप्न देख रही हो। नो he doesn't. उसने कहा नहीं, उसके साथ ऐसा नहीं है, उसके पीछे कुछ भी नहीं है। How could you know that he jeered. तो उसके बाद में वो कहता है, जेड का मतलब होता है किसी का मजाक उड़ाना, उपहास करना। उसने उपहास उड़ाते हुए कहा तुम्हें ये कैसे जान सकती हो कि उसके पीछे कोई नहीं है। He told me that's how. और वो कहती है उसने मुझे ये बताया था, ये ऐसे ही था कि उसके पीछे कोई भी नहीं है। As if anyone would tell a girl something like that. और उसने कहा मानो कोई भी किसी लड़की को ऐसी बात बताएगा। Yes he did, he isn't like that, he is quiet. और वो कहती है हाँ उसने बताया था, वह ऐसा नहीं है, वह शांत है। Not as quiet as all that apparently. और उसने कहा उतना शांत नहीं जितना दिखाई पड़ता है, यह स्पष्ट है। It was nothing like that Geoff, it was me spoke first. और उसने कहा जोफ ऐसा कुछ नहीं था, पहले मैंने बात शुरू की थी। When I saw who it was I said excuse me but aren't you Danny Casey. और वो उसके बाद में वो कहती है जब मैंने उसे पहचान लिया तो मैंने कहा क्षमा करें, क्या आप डैनी कैसे तो नहीं है। And he looked sort of surprised. और वह थोड़ा सा चकित, आश्चर्यचकित हुआ। And he said yes that's right. और उसने कहा हाँ यह सही है कि मैं डैनी कैसे ही हूँ। And I knew it must be him because he had the accent you know like when they interviewed him on the television. और वो कहती है कि मैं जानती थी कि यह वही था क्योंकि उसका लहजा, एक्सेंट का मतलब लहजा वैसा ही था जैसा कि तब था जब उसका टेलीविज़न पर साक्षात्कार लिया गया हो। So I asked him for an autograph for little Derek but neither of us had any paper or a pen. और वो कहती है इसीलिए मैंने उस छोटे डेरेक के लिए उसके ऑटोग्राफ मांगा, परंतु दुर्भाग्य से हम दोनों में से किसी के पास कागज़ या पेन नहीं था। So then we just talked a bit. और वो कहती है इसलिए फिर हमने सिर्फ थोड़ी सी बातचीत की। About the clothes in Royce's window. और वो कहती है कि रॉयसी की खिड़की में रखे कपड़ों के बारे में, यानी कि जो थोड़ी बहुत बातचीत की वो किसके बारे में थी, रॉयस की खिड़की में रखे कपड़ों के बारे में। He seemed lonely. वह अकेला लग रहा था।
After all it it's a long way from the west of Ireland. कुल मिलाकर यह जगह पश्चिमी आयरलैंड से बहुत दूर है। And and then just as he was going he said if I would care to meet him next week he would give me an autograph then. और फिर जब वह जाने लगा तो उसने कहा कि यदि मैं उसे अगले सप्ताह मिलूँगी तब वह मुझे ऑटोग्राफ देगा। Of course I said I would. सचमुच मैंने कहा मैं मिलूँगी। As if he would ever show up. मानो वह कभी दिखाई पड़ेगा। You do believe me now don't you. अब तुम तो मेरा विश्वास करते हो करते हो ना? ये किसने कहा? सोफी ने कहा। यानी कि वो कहती है अब तुम्हें तो मुझ पर विश्वास होना चाहिए। He dragged his jacket which was shiny and shapeless from the back of the chair and pushed his arms into it. He he dragged his jacket which was shiny and shapeless from the back of the chair and pushed his arms into it. कुर्सी के पीछे से उसने अपनी जैकेट खींची जो चमकीली और आकृतिविहीन थी और उसमें अपनी बाहें उसने घुसा दी। She wished he paid more attention to his appearance. उसने चाहा वह अपने रूप स्वरूप पर ज़्यादा ध्यान दे। Wished he cared more about clothes. चाहा कि वह अपने कपड़ों पर ज़्यादा ध्यान दे। He was tall with a strong dark face. वह लंबा था और उसका काला मजबूत चेहरा था। Handsome she thought. खूबसूरत उसने सोचा। किसने? सोफी ने। It's the unlikeliest thing I ever heard he said. उसने कहा यह मेरे द्वारा कभी भी सुनी गई सर्वाधिक असंभव बात है। किसने कहा? डैनी कैसे ने कहा कि उसके द्वारा ये कहा जाना, किसी के द्वारा उसकी इस सुंदरता की प्रशंसा किया जाना एक असंभव सी बात लगी। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसे कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए good bye, thanks for watching, have a nice day.